उसके बाद येसू यरोशेलम में एद के वास्ते गया यरोशेलम में भीड दर्वाजे के पास एक हौज है जो इबरानी में बैत हस्दा कहलाता है और उसके पांच बरामदे हैं पीमार लोगों की एक बड़ी भीड इन बरामदों में पड़ी थी उनमें अंधे, लंगडे और मफलूज भी थे वहाँ एक शक्स था जो 38 बरस से बीमारी में मुप्तिला था उसको येसू ने पड़े देखा और जान गया कि वो बड़ी मुद्दत से बीमार है क्या तू तंदरुस्त होना चाहता है मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब पानी हिलाया जाये तो मुझे हौज में उतार दे कि मेरे पहुँचने से पहले दूसरा उतर पड़ता है पुट जा और अपनी चटाई उठाकर चल फिर वो शक्स फारं तंदुरस्त हो गया और अपनी चटाई उठाकर चलने फिर में लगा जिस दिन ये हुआ वो सबत का दिन था पस यहूदी उससे जिसने शिफा पाई थी कहने लगे आज सबत का दिन है और तुझे चटाई उठाना रवा नहीं है जिसने मुझे तंदुरस्त किया उसने मुझसे कहा कि अपनी चटाई उठाकर चल फिर वो कौन है जिसने तुझसे ये करने को कहा लेकिन जिस शखस ने शिफा पाई थी वो येसू को नहीं जानता था क्यूंकि भीड के सबब से येसू वहां से चला गया था उसके बाद येसू ने उसे हैकल में पाया देख तो तंदुरस्त हो गया फिर गुना ना करना ऐसा नहोगी तुझ पर इससे भी स्यादा आफ़ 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 आए उस आदमी ने जाकर यहूदियों को खबर दी कि जिसने मुझे तंदुरस्त किया वो येसू है इसलिए यहूदी येसू को सताने लगे क्योंकि वो ऐसे काम सबत के दिन करता था